जय हिंद विद्यार्थियों, क्या हाल चाल, सब बढ़िया। चलते हैं आज की बेहतरीन सी क्लास की ओर, क्योंकि पिछली क्लास में मैंने शैव धर्म के बारे में प्रमुख जानकारी यानी शैव धर्म के बारे में प्रमुख जानकारी देने का कार्य किया था, जो कि आपके एग्जाम के लिए तथा आपके जीवन के लिए अति महत्वपूर्ण होने का कार्य करता है। चलते हैं आज की बेहतरीन सी क्लास की ओर, क्योंकि आज की क्लास सच में जानदार शानदार होने की कार्य करेगी, क्योंकि आज हम पढ़ने वाले हैं शैव धर्म के प्रमाण, क्या मिले प्रमाण, किस किस आधार पर हम कह सकते हैं कि शैव धर्म था, शैव धर्म है, ठीक है ना। तो इसके बाद हम वामन पुराण वगैरह सब कुछ बारे में प्रमुख रूप से आज हम पढ़ने का कार्य करेंगे, जो कि प्रमुख महत्वपूर्ण है एग्जाम की दृष्टि से तथा आपकी जीवन की दृष्टि से। जो विद्यार्थी सोचते हैं 2023 के अंतिम अंतिम तक एक बेहतरीन सी जॉब उन्हें चाहिए, तो भैया मैं कह रहा हूँ जुड़ जाइए Future Academy X Y Z से, क्योंकि यह एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको बिल्कुल फ्री में फाउंडेशन बैच प्रोवाइड कराने का कार्य कर रहा है। यहाँ पर आपको बता दें फिजिक्स वाले सर मिलेंगे, केमिस्ट्री वाले सर मिलेंगे, इंग्लिश वाले सर मिलेंगे, यानी किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन करनी हो तो जुड़ जाना Future Academy X Y Z से, क्यों क्योंकि यह एक ऐसी संस्था है, यह एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि आपको 2023 के अंतिम अंतिम तक बेहतरीन सी जॉब देने का देने का वादा करता है, लेकिन बशर्ते शर्तों का विशेष पालन करना होगा। शर्त नंबर वन, आपको डेली रिवीजन तथा वीकली रिवीजन पर फोकस करना पड़ेगा। मेरा मानना है कि जीके जीएस के पोर्शन में विद्यार्थी अधिकतर कमजोर होते हैं, इसलिए मैं यहाँ पर आपको उतनी ही सब्जेक्ट के फाउंडेशन बैच मिलते हैं। यहाँ पर अभी मैथ का फाउंडेशन बैच नहीं है, लेकिन बहुत जल्द यहाँ पर आपको मैथ का भी एक बेहतरीन से टीचर के द्वारा आपको एक बैच पढ़ाया जाएगा फाउंडेशन का, पूरा मैथ क्लियर आपसे करवा दी जाएगी और आपको मज़ा आ जाएगा। क्या मज़ा आ जाएगा और एग्जाम थर थर कांपने लगेगा, इस चीज़ की गारंटी दूंगा मैं। बशर्ते रेगुलर जीवन में रेगुलर बने रहिएगा और डेली क्लास लीजिएगा, क्योंकि वही महत्वपूर्ण है। क्योंकि आप जब डेली क्लास तथा डेली रिवीजन तथा वीकली रिवीजन पर जब आप फोकस करते हैं तो कहीं ना कहीं आप उन विद्यार्थियों से आगे बढ़ने का कार्य करते हैं जो इस दौड़ में दौड़ने का कार्य करते हैं। चलते हैं अपनी बेहतरीन सी क्लास की ओर, क्योंकि आज की क्लास सच में जानदार शानदार होने का कार्य करेगी। तो बात करें हम शैव धर्म की, तो शैव धर्म के प्रमाणों की अगर प्रमुख रूप से बात करना चाहूँगा तो अगर हम बात करें प्रारंभिक प्रारंभ ना पहला पुराण है, प्रारंभिक प्रमाण बताएं तो हड़प्पा संस्कृति में देखने को मिला, लेकिन इसको क्या मिला आपको बता दें, पिछली वीडियो में पढ़ा चुका हूं इसके बारे में डिटेल से, जिन विद्यार्थियों ने नहीं देखा है पिछली वीडियो को जाकर जरूर देख लें, ठीक है। तो अगर हम प्रारंभिक की बात करें तो प्रारंभिक प्रमाण मिला हड़प्पा संस्कृति के लिए। इसके बाद हम दूसरे प्रमाण की बात करें तो यहाँ पर ऋग्वेद में शिव को, ऋग्वेद में क्या गया, ऋग्वेद में शिव को रुद्र या शिव कहा गया। क्या कहा गया? ऋग्वेद की अगर हम बात करें प्रमुख रूप से रुद्र या शिव कहा गया। क्या कहा गया? रुद्र और शिव कहा गया। ऋग्वेद की प्रमुख रूप से अगर हम बात करें तो शिव को रुद्र तथा शिव कहा गया। चीजें क्लियर? देखो अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो भैया ये जो Future Academy है ना, ये आपको बता दें, ये मेरा नहीं है। क्या? ये मेरा नहीं है, ये आप लोगों का है, ये आप लोगों का परिवार है। आपको पता, एक छोटा सा पौधा है, इसमें ज्ञान रूपी गंगा आप जितनी जल का प्रभाव जितना करेंगे, कहीं ना कहीं उतना ही बड़ा विशाल पेड़ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ये मैं कभी नहीं कहता हूँ कि Future Academy परिवार है, चैनल नहीं है भैया जी, ये परिवार है। और आज मैं बता दूँ कि Future Academy पर 1.13 के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं, जो कि एक बहुत बेहतरीन सी बात है। और ये मुकाम जो हासिल आप लोगों के द्वारा ही हमें प्राप्त हुआ है। मैं बता दूँ कि हर एक मुकाम आप लोगों के द्वारा ही हासिल किया जाता है। और अगर आप चाहें तो क्या नहीं कर सकते हैं, जैसे हम रेगुलर रह के आपको डेली वीडियो प्रोवाइड कराते हैं, डेली बेस्ट कंटेंट देने का कार्य करते हैं, जो कि बहुत बेहतरीन तरीके से आप लोगों के लिए बहुत अच्छा कंटेंट रहता है और कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत एग्जाम के लिए आप लोगों के लिए बहुत सहायता करने का कार्य करता है। तो बशर्ते आप लोग भी पढ़िएगा, डेली रिवीजन और वीकली रिवीजन पर फोकस करिएगा। आपको भी अपने परिवार में जो पिता है, पिता की फिक्र को फक्र में बदलने का कार्य करना है ना। तो यहाँ पर समझिएगा, ऋग्वेद में अगर बात करें तो ऋग्वेद में शिव को रुद्र, शिव को क्या कहा गया है, किस वेद में शिव को रुद्र या शिव कहा गया है? तो कहना सर वो है ऋग्वेद में। किसमें? कहना सर ऋग्वेद में। इसके बाद बात करेंगे अथर्ववेद। अथर्ववेद की बात करें तो अथर्ववेद में शिव को भव, भव शर्व तथा पशुपति एवं भूपति कहा गया है। अगर बात करें किस वेद में शिव को भव, शर्व, पशुपति तथा भूपति कहकर पुकारा गया है, किस वेद में भूपति कहकर पुकारा, किस वेद में पशुपति कहकर पुकारा, तो कहना है सर वह एकमात्र वेद जो है वो है अथर्ववेद। ठीक है। अगर मत्स्य पुराण की बात करें तो मत्स्य पुराण में लिंग पूजा का पहला स्पष्ट वर्णन है। किसका है? लिंग पूजा का पहला स्पष्ट वर्णन है। और लिंग पूजा बहुत सारे विद्यार्थी है होंगे, सभी लगभग सभी होंगे जो समझ गए हों मैं क्या चीज़ की कहने का मेरा आशय है और मैं क्या कह रहा हूँ, कौन सी पूजा यहाँ पर बात की जा रही है। मत्स्य पुराण में अगर बात करें तो मत्स्य पुराण में लिंग पूजा का पहला क्या मिला, पहला स्पष्ट वर्णन मिलता है। क्या मिलता है? पहला स्पष्ट वर्णन देखने को मिलता है। तैत्तिरीय अभयक अरण्यक में रुद्र की पत्नी पार्वती को, रुद्र की पत्नी यानी पार्वती को पद्मा, उमा, गौरी एवं भैरवी कहा गया है। ये तो सभी लोग जानते हैं कि हमारी पार्वती मैया का नाम प्रमुख रूप से हम पद्मा भी कहते हैं, उमा, गौरी तथा भैरवी के नाम से जानते हैं हमारी पार्वती मैया को, ठीक है ना। इसके अलावा ये तैत्तिरीय, तैत्तिरीय में प्रमुख रूप से इसका वर्णन मिलता है।
यहाँ पर देखें प्रमुख रूप से, यहाँ पे लिखा है वामन पुराण के अनुसार, वामन पुराण के अनुसार शैव धर्म का मुख्यतः चार भागों में बांटा गया है। क्या भैया जी? मुख्यतः चार भागों में बांटने का इन्होंने प्रयास किया है, बांटा है। अगर बात करें वामन पुराण की तो वामन पुराण के अनुसार शिव धर्म को मुख्यतः चार भागों में बांटा जाता है। पहले अगर हम बात बात करें तो पहला भाग है पशुपतिक। पशुपतिक पशुपति की अगर बात करें तो ये शैव धर्म की सबसे प्राचीन शाखा है। क्या है? यह शैव धर्म की सबसे प्राचीन शाखा है। इन्हें पंचार्थी, क्या बोलते हैं? पंचार्थी भी कहते हैं, ठीक है ना। सीधी सी बात है, सबसे प्राचीन शाखा है। क्या है भैया जी? सबसे प्राचीन शाखा है। इसमें इसमें एक पॉइंट और बनते हैं, तीन पॉइंट तो और समझ लेते हैं इनको। पशुपतिक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? लकु, लकुलिश, लकुलिश थे। इसमें शिव के 18 अवतारों का वर्णन मिलता है। बताइए किसमें शिव के 18 अवतारों का वर्णन मिलता है? कहना सर, शिव के 18 अवतारों का वर्णन की अगर हम बात करें तो पशुपतिक संप्रदाय में मिलता है। क्या मिलता है? पशुपतिक संप्रदाय में 18 अवतारों का वर्णन देखने को हमें मिलता है। इसके बाद लुक, लकुलिश को शिव भगवान के 18 अवतारों में से एक माना जाता है। क्या माना जाता है? 18 अवतारों में से एक माना जाता है। इसके बाद बात करेंगे पशुपत। पशुपत संप्रदाय, पशुपत संप्रदाय का प्रमुख सधात्विक तात्विक ग्रंथ कौन सा है? कहना सर पशुपत सूत्र है। क्या है? पशुपत सूत्र है। और कल हम विशेष रूप से काला, कालापातलिक का कपालिक के बारे में प्रमुख रूप से कपालिक के बारे में प्रमुख रूप से हम कल पढ़ने का कार्य करेंगे। इससे पहले एक बार रिवीजन कर लेते हैं जिससे सारी चीज़ें प्रमुख रूप से क्लियर हो जाएं। बात करें शिव धर्म की, तो शिव धर्म में मैंने आपको बताया कि शिव धर्म के अगर प्रमाणों की बात करें तो प्रा-, प्रारंभिक प्रमाण की बात करें तो यह हड़प्पा संस्कृति में देखने को मिला। ऋग्वेद में शिव को रुद्र या शिव कहा गया और अर्थवेद की अगर बात करें तो अर्थवेद में शिव, शर्व, पशुपति तथा भूपति कहा गया। किसमें कहा गया? भूपति किस ग्रंथ में कहा गया? जल्दी से बताओ भैया, जल्दी से बताइए भैया। शिव क्या बोलते हैं, भैरवी या सॉरी भूपति किस किसमें कहना सर? अथर्ववेद में। इसका मत्स्य पुराण में लिंग की पूजा का पहला स्पष्ट वर्णन हमें देखने को, विवरण या वर्णन, स्पष्ट विवरण या वर्णन हमें देखने को मिलता है। तैतरी की अगर बात करें तो रुद्र की पत्नी जो पार्वती हैं, इनको उमा, गौरी, भैरवी के नाम से भी जाना जाता है और इनके प्रमुख नाम है, आप लोगों को, सभी लोगों को पता है। इसके बाद बात करी हमने वामन पुराण के अनुसार शैव धर्म के मुख्य चार भागों को बांटा गया है। पहला पशुपतिक, ये शैव धर्म की सबसे प्राचीन शाखा है, इसको पंचार्थी भी कहते हैं। पशुपतिक संप्रदाय के संस्थापक लकुलिश थे। इसमें इसमें शिव के अठारह अवतारों का वर्णन हमें देखने को मिलता है। लकुलिश को भी शिव भगवान के अठारह अवतारों में से एक माना जाता है। पशुपत संप्रदाय का प्रमुख सिद्धांत सिद्धांत समझ रहे हो ना, जो बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हो जाता है, ग्रंथ पशुपत पशुपत सूत्र है। और कल पढ़ेंगे हम क्या सर, क्या ना सर, कपालिक हम कल पढ़ने का कार्य करेंगे, जो प्रमुख रूप से एग्जाम की दृष्टि से तथा आपके जीवन की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण रहता है। विद्यार्थियों, आपके लिए कुछ भी हो जाए ना, क्लास तो जरूर आती है, चाहे वह Ramsetu batch की हो, चाहे वो Agnipath batch की हो, बेहतरीन तरीके की चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। और मैं आपको बता दूं, आज इस शुभ अवसर पर मेरा एक मानना है कि एक नई प्लेलिस्ट का निर्माण होने वाला है और नई प्लेलिस्ट का नाम पड़ेगा महाभारत प्लेलिस्ट। क्या महाभारत प्लेलिस्ट में हमारी वीडियो भी मिलेंगी आपको, उसमें आपको बता दें फिजिक्स वाले सर की वीडियो भी मिलेंगी और इंग्लिश वाली मैम भी आ रही हैं, वन लाइनर भी वहीं पर मिलेगा, सब कुछ यानी जीके का निचोड़ देखने को मिलेगा महाभारत में, क्योंकि आपको खूब पता है, क्या खूब पता है कि युद्ध कहाँ तक टाला जाए और द्वंद्व कहाँ तक पाला जाए, और हम राणा के वंशज हैं और फेंक जहाँ तक भाला जाए। इस साथ वीडियो को समाप्त करना चाहूँगा। जो विद्यार्थी नए हैं वो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और शेयर करके आएंगे अपने यार दोस्तों और चाहने वालों के साथ, क्योंकि आज की जो वीडियो है कहीं ना कहीं बेहतरीन, गजब और लाजवाब होने का कार्य कर रही थी। इन्हीं चंद शब्दों के साथ बता लेना चाहूँगा, जीवन में आनंदित रहिएगा और आगे बढ़ते रहिएगा। Thanks for watching. और इसका स्क्रीनशॉट प्रमुख रूप से आप लोग ले लीजिएगा, है ना।